हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल सोशाल लाइफ में आप देख रहे हैं हमारी स्पेशल सीरीज जिसका नाम है शोनार बंगला और यह है एपिसोड 11 आज हम बात करने जा रहे हैं बंगलादेश में बन रहे हैं नुकलियर पावर प्लान के बारे में इसी के स दोस्तों वैसे तो बंगलादेश में बहुत साथ से खुशिश की जारी थी नुकलियर पावर प्लान्ट बनाने की लेकिन लेंड एकुजेशन कंस्ट्रक्शन कॉस्ट और सेफटी मेजरमेंट्स के कारण यह प्लान्ट पोस्टपन होता गया और दोस्तों फाइनली तीस न जेशन कैपसिट्य को घ्राने के लिए जै में दो nuclear reactors हों गया और एक nuclear reactors की generation capacity 1.2 gigawarts हो गहीं यानि टोटल nuclear power generation की capacity 2.4 gigawarts हो गहीं दोस्तो पहला nuclear reactor 2023 मार्स तक complete करने का estimation है और दूसरा nuclear reactor 2024 तक complete करने का plan है और इस nuclear power plant का construction Russia की Ross Atomic State Energy Corporation बना रही है इसी के साथ दोस्तो इंडिया भी रश्या और बंगलादेश को help कर रहा है इस nuclear power plant में मार 2018 में इंडिया ने एक agreement sign किया है रश्या और बंगलादेश के साथ उसके मुताबिक इंडिया non-integral car करेगा जिसमें construction और installation का काम भी किया जाएगा उसी के साथ साथ दोस्तों IAEA यानि International Atomic Energy Agency भी बंगलादेश को assist कर रही है इस nuclear power plant में और दोस्तों इस nuclear power reactor का type PWR है यानि pressurized water reactor system जो दुनिया में सबसे ज़्यादा स्वाइब किया जाता है और जैसे ही nuclear power plant complete हो जाएगा बंगलादेश वर्ल की 32nd country हो जाएगी जिसके पास nuclear power generation होगा दोस्तों जैसे ही 2023 में ये nuclear power plant operation में आ जाएगा तब रश्या की state company Ross Atom State Corporation Limited इस power plant को एक साल तक चलाएगी और एक साल के बाद ये बंगलादेश को सोब देगी और बंगलादेश की Atomic Energy Commission जो 1963 में फॉर्म होई है वो इस nuclear plant को चलाएगी इसके life span 60 years तक expect की गई है अब देखते हैं इस nuclear power plant का estimated cost दोस्तों इसका total cost 12.6 billion dollar estimate किया गया है जिसमें से 90% Russian government invest कर रही है और 10% बंगलादेश की government invest कर रही है और दोस्तों जो लोन बंगलादेश को मिर रहा है वो 20 साल के अंदर बंगलादेश को चुकाना है दोस्तों अगर हम construction का progress देखते हैं तो वो बहुत तेजी से हो रहा है और कुछी दिन पहले बंगलादेश ने एक बड़ा milestone achieve कर लिया है नुकलर power plant के लिए जो concrete structure यानि जो basic structure बना जाता है दोस्तों वो बन चुका है ये एक बहुत बड़ा achievement है और अगर बंगलादेश इसी हिसाब से काम करता है तो दोस्तों 23 से nuclear power reactor operation में आ जाएगा हम आशा करते हैं दोस्तों ये nuclear plant जल से जल बन जाए और इससे बंगलादेश को बहुत फैदा हो दोस्तों इस वीडियो के शुरुआत में मैंने एक announcement की बात की थी और दोस्तों वी announcement ये है कि पिछले ती मैने से हम इस चैनल को actively चला रहे है और अभी तक YouTube के तरफ से कोई पैसा नहीं मिला ना ही हमारे चैनल पे अभी ads आ रहे है तोस्तों अभी हमारा चैनल monetization review में चल रहा है और इसी कारण दोस्तों हमें चैनल चलाने में बहुत दिक्कत हो रही है इसलिए दोस्तों हम आपसे donation के लिए request करना चाहते है आप हमें money donate कर सकते है PayPal या Patreon के दुवारा दोस्तों description में मैंने PayPal का link दिया है आप वो link खोल कर PayPal पे हमें money transfer कर सकते है दोस्तों अगर आपके पास PayPal एकाउंट नहीं है तो बहुत असाने PayPal एकाउंट बना लीजे और दोस्तों इस channel को grow होने में आप बदित कीजे जब हमने channel की शुरुआत की थी तब हमें यह नहीं लगा था कि हमें आज ये दिन भी देखना पड़ेगा लेकिन ये दिन भी हमें देखना पड़ रहा है और दोस्तों आप सबी के support की मुझे जरूरत है प्लीज हमें PayPal या Patreon पर support कीजिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद Thank you